दोस्तों, आज का जो वीडियो है बहुत ही खास होने वाला है, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। आज की टॉपिक में हम बात करने वाले हैं कि नए बंदे को या फिर इस बिज़नेस को जो कर रहे हैं Paper plate business को, उनको कितने GSM का पेपर में काम स्टार्ट करना चाहिए जिससे कि ज़्यादा प्रॉफिट भी हो, अच्छी मार्केट भी हो, अच्छा रेट भी मिले और प्रोडक्शन भी। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सुनील, आप सबका बहुत बहुत स्वागत करते हैं मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज का टॉपिक बहुत ही खास होने वाला है। हम आप लोग को आज डिटेल में बताएंगे कि कौन से कितने GSM से हम इस काम को स्टार्ट करें और कितने GSM के प्लेट बनाने में हमें ज़्यादा प्रॉफिट है और कितने GSM का प्लेट बनाने में मेरा मार्केट अच्छा खासा बन सकता है। तो इसी तरह की टॉप वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि जब भी इस तरह का वीडियो अपलोड करें सबसे पहले आप तक पहुंचे। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, लोग अभी जो जितने भी लोग इस बिज़नेस को कर रहे हैं, सच पूछिए तो उनको यही नहीं पता है कि कितने GSM में उनको प्लेट बनाना चाहिए, कितने GSM में थाली बनाना चाहिए। क्योंकि GSM की बात की जाए तो 80 GSM, 70 GSM से लेकर के 200 GSM तक लोग यूज कर रहे हैं। लेकिन सबसे बेटर जो है, अगर आप बिहार से हैं या कहीं से भी हैं तो उनके लिए सबसे बेटर जो है वो मेरे हिसाब से क्या है, ये हम आपको इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर बताएंगे। इस वीडियो में लास्ट तक बने रहें और पूरी डिटेल में हम आज आपको बताएंगे कि ताकि आप अपने काम को अच्छे से कर सकें। क्योंकि बहुत लोग परेशान तो होते हैं लेकिन उनको कुछ इसका बारे में जान नहीं पाते हैं। दोस्तों, मशीन लगाने के लिए हर कोई कहते हैं, बिजनेस करने के लिए हर कोई कहते हैं, इसमें प्रॉफिट बहुत हर कोई बताते हैं, लेकिन उसका रीज़न कोई नहीं बताते हैं कि को कैसे इस बिज़नेस को करना चाहिए, कैसे इसमें आगे बढ़ना चाहिए और कैसे हमें इस काम को अच्छे से अच्छे लेवल पे लेके जाना है। तो उसके लिए क्या है, अगर हमें कुछ बड़ा करना है तो पहले हमें इसके जड़ तक जाना होगा। अगर हम इसके जड़ तक जाते हैं तो ही हम कुछ बड़ा कर पाते हैं और उसके जड़ तक जाते तभी हमें इसके बारे में अच्छी जानकारी, अच्छे नॉलेज मिल पाएंगे। क्योंकि मशीन चलाना बड़ी बात नहीं है, मशीन चलाते रहना बड़ी बात है। और मशीन में अगर आप लेते हैं तो उसके लिए आपको नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। अगर नॉलेज ना हो तो आप मशीन पहले नॉलेज लें, उसके बाद मशीन लें तो ज़्यादा बेहतर होगा। क्योंकि मशीन लेने के बाद छोटी छोटी बारीकियों बहुत आते हैं। लोग पहले तो बहुत कहते हैं कि हम ये कर लेंगे वो कर लेंगे, लेकिन मशीन लेने के बाद उनको सारी होशियारी निकल जाती है। इसलिए आप पहले मशीन सीख लें, उसके बाद ही मशीन को लें। उसके बाद मशीन लेते हैं तो रिलैक्स माइंड से आपको बिजनेस को करना है। कितना भी आप चालाकी कर लो, कोई फ़ायदा नहीं है जब तक आपको इसके नॉलेज, इसके बारे में आपको फुल नॉलेज ना हो, इस बिज़नेस के बारे में फुल नॉलेज ना हो और इसके जो भी GSM है उसके बारे में अगर फुल नॉलेज ना हो तो आपका ये बिज़नेस आपके लिए बेकार है। तो इसके लिए अगर आप इस काम को कर रहे हैं तो आपको बहुत ही सावधानी से इस काम को करना है ताकि आपको इस काम को करते हुए में कोई प्रॉब्लम ना हो। लोग 80 GSM का पेपर यूज़ कर लेते हैं कि पेपर थोड़ा महंगा आता है लेकिन उसमें माल ज़्यादा निकलता है और उसके लिए हम मार्केट में कंपटीशन कर सकते हैं, कम से कम रेट में उसको माल दे सकते हैं। तो हम ना तो आपको 80 चलाने के लिए बोलेंगे, ना आपको 100, ना आपको 120, ना 140, ना 120। आपको ये पहले देखना है कि हमें कम से कम और एक हिसाब से मेरा किसमें पीस निकल रहा है, कौन सा मेरा अच्छा माल बन रहा है, क्वालिटी वाला बन रहा है और जिसमें हमें रेट भी कम लग रहा है। तो हम आपको ये सजेशन करेंगे कि आप ना तो 80 यूज़ करें या ना 120 यूज़ करें। आप मीडियम में अगर रहते हैं या आप एकदम लेवल में काम करते हैं, 80 हो जाता है बहुत ही लो क्वालिटी, 80-70 लो हो जाता है और 120 आपको हाई हो जाता है। तो 70-80 का तो रेट आपको सब जगह मिल जाएगा, 120 का आपको कहीं नहीं मिलेगा। लेकिन 70-80 के में आपको क्वालिटी का डिफरेंस हो जाएगा और 120 में क्वालिटी होगा तो उसका रेट का डिफरेंस हो जाएगा। तो ये दोनों आपको नहीं करना है, आपको करना है तो सिर्फ और सिर्फ बीच का पकड़ना है 100 GSM का। हम जब से स्टार्ट किए हैं काम को तो मेरे पास में 100 GSM का महीने का 10 टन 12 टन माल कट जाता है, 15 टन भी चला जाता है 100 GSM का। लेकिन 80 GSM का मेरे पास में 200-300 केजी भी नहीं निकल पाता है। इसलिए हम 80 का हम बनाते नहीं है, क्योंकि 80 बनाने में संतुष्टि हमें खुद भी नहीं होता है। 80 का पेपर बहुत ही लो क्वालिटी का होता है, उसमें आपको थाली या प्लेट जो कि हार्डनेस नहीं होता है। और अगर कहीं भी अगर आप माल दे रहे हैं तो संतुष्टि हमें कब होता है, जब हमारा हाथ में प्लेट हमें खुद दिखने में लगे कि नहीं ठीक ठाक है। पैसा थोड़ा सा कम बचे लेकिन प्रॉफिट के मामले में अगर आप क्वालिटी के मामले में अगर आप अच्छी क्वालिटी देते हैं तो प्रॉफिट आपको बहुत होगा। तो इसीलिए आपको 100 यूज करना है। 100 में क्या होगा कि आपको प्लेट थोड़ा कम निकलेगा 80 से, लेकिन क्वालिटी अच्छा होगा और रेट में ज़्यादा डिफरेंस नहीं होगा 80 और 100 में, क्योंकि 80 और 100 में 3-4 रुपये का रेट का ही फ़र्क होता है और पीसेस ज़्यादा नहीं, 10 15 20 पीस का आगे पीछे होता है। लेकिन क्वालिटी के मामले में 100 बहुत ही अच्छी क्वालिटी के माल है। अगर आप 100 GSM का माल बनाते हैं तो किसी भी दुकानदार के पास जाते हैं तो आपको कोई रिजेक्ट नहीं करेगा, कोई भी आपका माल देख करके आपको ये नहीं बोलेगा कि आपका माल ख़राब है या आपकी प्लेट जो है नॉर्मल है, सॉफ्ट है, ये चीज़ कोई नहीं कहेगा। और रेट की बात की जाए तो रेट अगर आप मीडियम रखते हैं, थोड़ा सा डाउन रखते हैं लोगों से, तो आपको प्रॉफिट थोड़ा सा कम तो होगा, लेकिन सेल बहुत होगा। और सेल जब बहुत होगा तो प्रॉफिट उससे भी डबल हो जाएगा आपको। तो आप 80 GSM के चक्कर में जो पड़ते हैं, बहुत लोग कहते हैं कि हमें 80 GSM का पेपर दे दो सर, हम 80 GSM में मार्केट में बहुत ज़्यादा कंपटीशन चल रहा है। तो भाई 80 और 100 में ज़्यादा फ़र्क नहीं होता रेट का। आप लोग का ये कन्फ्यूज़न है, आप लोग का ये जो है ना वो सिर्फ माइंड का डिस्टर्ब करने वाली बात है और कुछ नहीं है। आप आंख बंद करके सिर्फ 100 GSM माल चलाओ और 100 GSM का वैसा पार्टी ढूंढो जो कि आपके माल को कदर करे, आप जो बना रहे हैं उस पर उसको ट्रस्ट हो, विश्वास हो और वो आपके सामान का अच्छा रेट दे पाए। क्योंकि मार्केट में बहुत सारे लोग हैं, ऐसा नहीं है कि सब लोग ख़राब ही हैं या सब लोग गंदे हैं, बहुत अच्छे भी लोग हैं, हम भी मार्केट में हैं और हमें भी अच्छे से अच्छे लोग मिल रहे हैं और जब भी मेरा काम ये बढ़ रहा है। और साथ ही साथ मेरा क्वालिटी जो है, हम कभी क्वालिटी लो नहीं करते हैं, क्योंकि क्वालिटी पे मेरा पहचान बना हुआ है और क्वालिटी के मामले में ही मेरा सेल जो है वो अच्छा खासा है। मार्जिन कभी-कभी होता है कि थोड़ा सा डाउन हो जाता है, लेकिन क्वालिटी कभी हम डाउन नहीं करते हैं। उससे क्या होता है कि आपका पहचान बन जाता है और एक बार पहचान बन गया तो चाहे कितना भी कोई उस पार्टी के पास क्यों ना चला जाए, लेकिन एक बार बंदा आपका नाम ज़रूर लेगा। और अगर आपका नाम लेता है तो समझिए कि आपका आगे को रास्ता बढ़ रहा है, जिससे जिससे कि आप आगे और चल सकते हैं। तो इसीलिए आप जब भी काम करें तो ना तो आप 80 70 GSM यूज़ करें, ना 120 140 यूज़ करें। आप नॉर्मल मीडियम 100 यूज़ करें और 100 में आप अपना धंधा को आगे बढ़ाएं और 100 का ही आप एक एस्टीमेट बना लें कि हम 100 का बनाते हैं माल और 100 का ही देंगे और 100 का मेरा ये प्राइस है। अच्छे से कैलकुलेशन करके फिर आप मार्केट जाएं, क्योंकि 100 GSM का माल जो बनता है बहुत ही अच्छी क्वालिटी का होता है, और वो दिखने में भी अच्छा लगता है और कस्टमर भी ज़्यादा पसंद करते हैं। लोगों का यहाँ पे एक टन, डेढ़ टन, दो टन नहीं कट पाता है और मेरा 8-10 टन माल कट जाता है 100 की वजह से, क्वालिटी की वजह से। तो इसीलिए अगर आप लोग भी अपने काम को आगे बढ़ाना चाहते हैं तो एक क्वालिटी बनाएं, एक पहचान बनाएं और जब भी आप अपने काम को आगे बढ़ा सकते हैं और आप अपने आप काम को आगे ले जा सकते हैं। और अगर यदि आप इधर उधर के बातों में रहेंगे, कभी 80 चलाएंगे, कभी 100 चलाएंगे, कभी 120 चलाएंगे, तो 120 में तो लॉस है ही, 80 में मार्केट जाएगा, तो दोनों में से किसी में फ़ायदा नहीं है। ना तो 80 में फ़ायदा होता है और ना 120 में फ़ायदा होता है। फ़ायदा है तो 100 में फ़ायदा है। 100 GSM का आप माल बनाए, 100 GSM का, उसमें आपको बहुत ही अच्छे से प्रॉफिट भी होगा और अच्छा मार्केट रिस्पॉन्स भी देगा। तो उम्मीद है कि आपको ये छोटा सा वीडियो बहुत पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ ही बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि जब भी इस तरह के वीडियो अपलोड करें तो सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।